और इसी बीच एक बड़ी जानकारी आपको बता दें, अहमदाबाद ब्लास्ट में ऐतिहासिक फैसला सामने आया है। बड़ी खबर इस वक्त की है, अड़तीस दोषियों को फांसी की सजा का ऐलान हुआ है, वहीं ग्यारह को उम्र कैद का ऐलान किया गया। बड़ी जानकारी इस वक्त की मिल रही है। आपको बता दें कि दो हज़ार आठ में अहमदाबाद में हुए थे सीरियल धमाके, अड़तीस लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई है, ग्यारह को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। आपको बता दें कि इस ब्लास्ट में छप्पन लोगों की जान चली गई थी। तो गुजरात के अहमदाबाद में दो हज़ार आठ के सीरियल ब्लास्ट केस के दोषियों की सजा पर बहस पूरी हो चुकी है और फैसला भी आ चुका है। ऐतिहासिक फैसला, अड़तीस लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई है, वहीं ग्यारह को उम्र कैद मिला है। तो अदालत इस मामले में आज फैसला सुना चुकी है। आपको बता दें कि इस घटना में छप्पन लोगों की जान चली गई, साथ ही दो सौ लोग घायल हो गए थे। ये दिल दहला देने वाली घटना छब्बीस जुलाई दो हज़ार आठ को घटी थी। छब्बीस जुलाई दो हज़ार आठ को अहमदाबाद में हुए इक्कीस सीरियल ब्लास्ट ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। इन धमाकों की गूंज से हर कोई स्तब्ध था और कई सालों से इस पर लगातार सुनवाई होती रही। आखिरकार आज फैसला आया है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको बता रहे हैं। पहले दो फरवरी को इस मामले में फैसला आना था, लेकिन स्पेशल कोर्ट के जज ए आर पाटिल कोरोना संक्रमित हो गए थे, जिसके बाद इसे आठ फरवरी तक के लिए टाल दिया गया। छब्बीस जुलाई दो हज़ार आठ को अहमदाबाद में एक घंटे के भीतर इक्कीस बम धमाके हुए थे। अहमदाबाद पुलिस ने इस मामले में बीस प्राथमिकी दर्ज की थी, वहीं सूरत में भी पंद्रह और एफ आई आर दर्ज की गई थी। इन बम धमाकों में गुजरात के तत्कालीन सी एम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी आतंकियों की गिरफ्तारी के आदेश दिए थे। उस समय वो गुजरात के सी एम थे। उस दौरान प्रदेश के मौजूदा डी जी पी आशीष भाटिया के नेतृत्व में तेज तर्रार अधिकारियों की टीम बनाई गई थी। देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह भी अहमदाबाद पहुंचे थे। बता दें कि अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार आठ को विस्फोट मामले की जांच के लिए पुलिस टीम का गठन किया गया था। महज उन्नीस दिनों के अंदर पुलिस ने तीस आतंकियों को गिरफ्तार कर जेल भी भेज दिया था। इसके बाद बाकी आतंकियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया था। अहमदाबाद में हुए इन धमाकों से पहले आतंकी संगठन इंडियन मुजाहिदीन की इसी टीम ने जयपुर और वाराणसी में धमाकों को अंजाम दिया था। और आखिरकार ये बड़ा फैसला आज सुनाया गया है। अड़तीस दोषियों को फांसी की सजा सुनाई गई और ग्यारह को उम्र कैद का ऐलान किया है। दो हज़ार आठ में हुए सीरियल ब्लास्ट में करीब छप्पन लोगों की जान चली गई थी। तो ऐतिहासिक फैसला आज सुनाया गया है अहमदाबाद सीरियल ब्लास्ट केस में।